आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास Geography का chapter number eight transport and communication, जो कि आपकी बुक वन से है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि आखिरकार ट्रांसपोर्ट होता क्या है। तो ट्रांसपोर्ट बेसिकली एक फैसिलिटी और सर्विस होती है जो क्या है पर्सन या फिर कह सकते हैं हम सामान को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता है, ह्यूमंस, एनिमल्स या फिर अलग-अलग तरह के जो साधन होते हैं उनका इस्तेमाल करके। और ये क्या एक ऑर्गेनाइज सर्विस मानी जाती है इंडस्ट्री की, क्योंकि ये क्या हैंडल करती है लोडिंग, अनलोडिंग और डिलीवरी को। अब ट्रांसपोर्ट है उसी के तो अंदर हम क्या सामान डालेंगे, उसी के अंदर से हम सामान निकालेंगे और डिलीवर भी क्या है ट्रांसपोर्ट के थ्रू ही होगा। तो अब हम जान लेते हैं कि मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन क्या है, यानी कि मीडियम क्या है ट्रांसपोर्टेशन के, किस माध्यम से हम ट्रांसपोर्टेशन करते हैं। और जो मेन मोड होते हैं ना ट्रांसपोर्टेशन के, वो है लैंड यानी कि धरती, वाटर यानी कि पानी, एयर यानी कि हवा और पाइपलाइंस जो कि क्या है धरती के अंदर से गुजर कर जाती है किसी भी सामान को, क्या है किसी भी तो नहीं, इसमें तरल जो पदार्थ होते हैं या लिक्विड होते हैं वो पाइपलाइन के थ्रू क्या है एक जगह से दूसरी जगह भेजे जाते हैं। और ये जो है जितने भी मैंने आपको मेन मोड्स बताए, तीन मोड है मेनली, तो ये क्या है इंटर रीजनल और इंट्रा रीजनल ट्रांसपोर्ट है, यानी कि किसी एक रीजन से दूसरी रीजन, यानी कि ये क्या है एक स्टेट से दूसरी स्टेट भी हो सकते हैं या फिर एक देश से दूसरे देश भी हो सकते हैं। और इसके अंदर क्या है पाइपलाइन एक्सेप्ट है, यानी कि इंक्लूड नहीं है पाइपलाइन। और ये जो तीनों है वो क्या है पैसेंजर और गुड्स दोनों को ही कैरी करती हैं। और पाइपलाइन जो है ना वो बेसिकली क्या है लैंड ट्रांसपोर्ट का ही एक पार्ट है। तो पहले हम जान लेते हैं कि नोड्स क्या होती हैं। तो नोड और वर्टेक्स ये दोनों एक चीज़ होती है, और जो मीटिंग पॉइंट होता है दो या फिर दो से ज़्यादा रूट्स का, उसे हम क्या है नोड बोलते हैं। और अब हम जानते हैं कि लिंक्स क्या होती है। जो रोड ज्वाइन करती है दो नोड्स को उसे हम क्या है रूट बोलते हैं। ये क्या इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसे याद रख लेना। तो जो बहुत सारे प्लेसेस है वो क्या है ज्वाइन करते हैं किससे, रूट की सीरीज से, और एक पैटर्न बनाते हैं, उसे हम क्या है ट्रांसपोर्ट नेटवर्क बोलते हैं। तो ट्रांसपोर्ट में हम सबसे पहले जान लेते हैं लैंड ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो लैंड ट्रांसपोर्ट के अंदर क्या इंक्लूड होता है ना, मूवमेंट होती है गुड्स और सर्विसेज की लैंड के ऊपर, यानी कि धरती के ऊपर। और वो सर्विसेज जो है वो किसके थ्रू होती है, वो होती है रोड्स और रेल्स के थ्रू, यानी कि इसके दो पार्ट है, रोड्स और रेल्स, तो ये याद रखना। और पहले के जो इंसान थे ना वो क्या किया करते थे, एक पालकी यानी कि जो प्लैंक्विन है, पालकी की तरह क्या है वो पीछे उठाते थे, और कोई सामान होता था तो आगे खुद लगकर और पालकी को पीछे मतलब अपने लगा के और उसके अंदर सामान डाल के ऐसे क्या है वो जो सामान है उनका मूवमेंट किया करते थे। लेकिन उसके बाद में क्या है एनिमल्स आए, एनिमल्स के पीछे वो गाड़ी वगैरह बांधने लगी और फिर क्या है जो सामान है उसको कैरी करने लगी।
और उसके अंदर जो एनिमल्स यूज़ होते थे वो थे म्यूल्स, हॉर्सेस, कैमल्स और ये सब यूज़ किए जाते थे। और जो डॉग्स और जो रेनडियर थे ना वो क्या है नॉर्थ अमेरिका में यूज़ किए जाते थे, क्योंकि वहाँ पे क्या है बर्फीला इलाका होता है तो ये जो एनिमल्स है वो ज़्यादा काम के होते हैं वहाँ पर। और इंडिया के अंदर जैसे बुलॉक्स जो कि कार्ट्स को पुल करने के लिए होते हैं, यानी कि जो बैलगाड़ी होती है। तो एक रेवोल्यूशन कब आता है? ये जब आता है तब एटीन सेंचुरी के अंदर इन्वेंशन होता है स्टीम इंजन का, और तब क्या है स्टार्ट हो जाते हैं रेलवेज़ और रोडवेज़, और साथ ही इन्वेंशन होता है इंटरनल कंबशन इंजन्स का। अगर मैं नई मीन्स की बात करूँ लैंड ट्रांसपोर्ट के, तो वो है पाइपलाइन, रोपवेज और केबल वेज। रोपवेज और केबल वेज की आप यहाँ पे पिक्चर देख सकते हैं। तो रोप और केबल वेज जनरली क्या होते हैं, माउंटेन स्लोप्स और माइंस के एरियाज़ में पाए जाते हैं, यानी कि जहाँ पे खुदाई होती है, मिनरल्स निकाले जाते हैं वहाँ पे, और पहाड़ी इलाकों पे पाए जाते हैं ताकि एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ तक आसानी से जाया जा सके। और ये क्या है, ऐसे एरियाज़ में होते हैं जहाँ पे क्या है रोड बनाना संभव नहीं होता। तो अब हम लैंड ट्रांसपोर्ट के अंदर ही देखते हैं कि रोड्स क्या होते हैं। तो ये चैप्टर लंबा ज़रूर है लेकिन मुश्किल नहीं है, बिल्कुल ही आसान चैप्टर है। तो दिमाग में ये मत रखना कि बहुत टफ चैप्टर है या हमसे होगा ही नहीं। तो जो रोड्स है ना वो क्या छोटे डिस्टेंस के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और ये क्या है इम्पोर्टेंट है फेरिएट ट्रांसपोर्ट के अंदर, क्योंकि ये क्या है डोर टू डोर फैसिलिटी या सर्विस प्रोवाइड कराता है। फेरिट ट्रांसपोर्ट वो होता है जो, फेरिट का मतलब होता है कि ऐसा सामान जो क्या है ट्रांसपोर्ट के थ्रू लाया या ले जाया जाए, और ट्रांसपोर्ट का मतलब आपको पता ही है। और जो मेटल रोड्स होते हैं वो सारे ही मौसम के अंदर क्या है काम आते हैं। मेटल रोड यानी कि पक्की सड़कें, और जो अनमेटल्ड यानी कि कच्ची सड़कें होती हैं वो सीजनल होती है, यानी कि ज़्यादा बारिश आ गई तो क्या है वो बह जाएंगी सड़कें और सारा कीचड़ कीचड़ हो जाएगा वहाँ पे। तो जो पक्के रोड होते हैं वो हर मौसम में चलते हैं, और जो कच्चे रोड होते हैं वो क्या है सीजनल होते हैं। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा बाढ़ आ जाती है या बहुत ज़्यादा बारिश आ जाती है तब दोनों ही रोड क्या है अनसर्विसेबल होते हैं, यानी कि इनकी सर्विस अच्छी नहीं रहती, वो ख़राब हो जाते हैं। क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश होगी तो जो पक्के रोड होंगे वो तो अपना दम तोड़ ही देंगे। और जो क्वालिटी और जो कंस्ट्रक्शन और साथ ही साथ मेंटेनेंस होती है रोड की, वो डेवलप्ड कंट्री में क्या है ज़्यादा अच्छी होती है डेवलपिंग कंट्रीज़ की बजाय। तो अब हम जानते हैं कि रोड डेंसिटी क्या होती है। तो ऐसे रोड्स जिनके ऊपर क्या है साधन चल सकते हैं, उनकी लेंथ पूरे वर्ल्ड के अंदर सिर्फ 15 मिलियन किलोमीटर ही है, यानी कि पूरे विश्व के अंदर जिन सड़कों के ऊपर साधन चल सकते हैं वो 15 मिलियन किलोमीटर ही है, और उसमें से भी नॉर्थ अमेरिका के पास क्या है 33% है। हालांकि अगर हम नॉर्थ अमेरिका का तुलना करें वेस्टर्न यूरोप से, तो उसने क्या है रजिस्टर किए हैं हाईएस्ट नंबर ऑफ व्हीकल्स और हाईएस्ट रोड डेंसिटी।
तो अब रोड डेंसिटी की डेफिनेशन देख लो। तो रोड डेंसिटी क्या है, टोटल लेंथ की रोड होती है पर हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर एरिया के अंदर। मान लो एक हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, उसके अंदर क्या है, टोटल लेंथ कितनी है रोड की, उसे हम क्या है, रोड डेंसिटी बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको एक टेबल दे रखा है, उसको ध्यान से देखो। तो एक तरफ कंट्रीज़ के नाम है और दूसरी तरफ कंट्रीज़ है, तो इसके पहले तीन याद कर लेना। तो सबसे पहले यहाँ पे जापान आता है और जिसकी डेंसिटी है 327 स्क्वायर किलोमीटर, और उसके बाद में यूनाइटेड किंगडम है जिसकी डेंसिटी है 162 स्क्वायर किलोमीटर, और उसके बाद में आता है फ्रांस जिसकी है 164 स्क्वायर किलोमीटर। ये याद रख लेना, ये पहले तीन याद रख लेना, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे तो यूएसए की भी याद कर सकते हो। तो अब जान लेते हैं ट्रैफिक फ्लोज के बारे में। तो बेसिकली ये जो ट्रैफिक फ्लोज है वो ट्रैफिक ही होता है रोड के अंदर, जो क्या है दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। और ये जो रोड्स का नेटवर्क है वो क्या इस भारी ट्रैफिक का सामना नहीं कर सकते, और इसीलिए क्या है जो ट्रैफिक है, जो कंजेशन है वो होता है। तो अब जानते हैं कि हाईवेज़ कौन से होते हैं या क्या होती हैं। तो जो हाईवेज़ होते हैं ना वो क्या है, पक्की सड़कें होती है जो अलग-अलग प्लेसेस को क्या है कनेक्ट कर पाती हैं, और यहाँ पे जो साधन होते हैं उनको क्या है परेशानियाँ भी नहीं ज़्यादा झेलनी पड़ती ट्रैफिक की हाईवेज़ पर। और याद रखना ये जो हाईवेज़ होते हैं वो क्या है 80 मीटर वाइड होते हैं, और यहाँ पे क्या है अलग-अलग ट्रैफिक लेन्स भी होती हैं, ब्रिजेस, फ्लाईओवर और ड्यूअल कैरिएज वेज भी हो सकती हैं। तो इस पिक्चर को ध्यान से देखो, मैं आपको यहाँ पे है ना हाईवे के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बात बताने वाली हूँ। तो ध्यान से देखो, यहाँ पे जो दो लाइन है वो जाने की है और दो लाइन ही क्या है आने की है, तो इसे हम क्या है फोर लेन हाईवे बोलते हैं। और जहाँ पर एक लाइन आने की हो और एक जाने की हो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे टू लेन हाईवेज बोलते हैं। तो इसे ध्यान रखना। जो नॉर्थ अमेरिका है ना उसके अंदर क्या है जो नेटवर्क है हाईवेज़ का वो बहुत घना है, बहुत डेंस है। और जो पैसिफिक ओशन की कोस्ट है वो क्या है लिंक होती है अटलांटिक कोस्ट से, और जो वैंकूवर है वो भी क्या है कनेक्टेड है न्यू फाउंडलैंड से, किससे, ट्रांस कैनेडियन हाईवे से। ये नाम रखना याद कि नॉर्थ अमेरिका का एक हाईवे है ट्रांस कैनेडियन हाईवे, और दूसरा क्या है एडमोंटन, जो कि कनेक्ट करते हैं किससे, एंकरेज थ्रू अलास्कन हाईवे से। तो इसमें मेन मेन बातें याद रखना, ज़्यादा नाम याद करने की ज़रूरत नहीं है, नाम की आपको ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी मैप के अंदर। मैप की भी एक पर्टिकुलरली वीडियो बनाऊंगी तो उसके अंदर देख लेना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लो। तो अभी हमने क्या है नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट का देखा हाईवे, अभी हम क्या है ऑस्ट्रेलिया का देखते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर क्या है ट्रांस कॉन्टिनेंटल स्टुअर्ट हाईवे है जो कनेक्ट करता है डार्विन मेलबोर्न को एलाइस स्प्रिंग से ऑस्ट्रेलिया के अंदर। और यूरोप में देखते हैं, यूरोप में जो है वेल डेवलप्ड हाईवे नेटवर्क है, और जो मॉस्को व्लादिवोस्टोक हाईवे है वो क्या है, इंपॉर्टेंट है रशिया के अंदर। हाईवे क्या है, क्रिस क्रॉस है किसके अंदर, चाइना के अंदर। और जहाँ पर चाइना और इंडिया की बात होती है वहाँ पर क्या है, एशिया कॉन्टिनेंट में है ये दोनों। तो अब एशिया कॉन्टिनेंट के हाईवेज क्या है, क्रिस क्रॉस है चाइना के अंदर। और इंडिया के अंदर जो नेशनल हाईवे नंबर वन है एन एच सेवन, वो कनेक्ट करता है वाराणसी से लेके कन्याकुमारी तक। और ये क्या है, कंट्री का लॉन्गेस्ट हाईवे है, ये वन मार्क का क्वेश्चन याद रखना। और इस हाईवे को क्या है, शेरशाह सूरी मार्ग भी कहते हैं, तो इस बात को भी ध्यान रखना। और जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल और सुपर एक्सप्रेस है वो भी क्या है, इंडिया के अंदर जो है स्टेट वाइज हम कह सकते हैं हाईवेज बनी हुई हैं। लेकिन अब क्या है, जो एन एच फोर्टी फोर है यानी कि हाईवे नंबर फोर्टी फोर है, वो क्या है, लॉन्गेस्ट रनिंग रनिंग हाईवे बन गया है इंडिया के अंदर, जो कि कनेक्ट करता है श्रीनगर से लेके कन्याकुमारी तक। लेकिन बाद में जो एन एच सेवन था उसी को क्या है, रीनेम दे दिया गया है, उसका दोबारा नामकरण कर दिया गया है नेशनल हाईवे फोर्टी फोर। तो अब इंडिया के अंदर एन एच फोर्टी फोर क्या है, लॉन्गेस्ट हाईवे बन गया है, एन एच सेवन नहीं है। और अफ्रीका कॉन्टिनेंट की बात करें तो यहाँ पे जो अल्जीरियस है नॉर्थ के अंदर, वो क्या है, कनेक्टेड है किससे, गुनिया और कायरो से, और कनेक्टेड वो दोनों कनेक्टेड है केप टाउन से साउथ के अंदर। तो चलो अब जान लेते हैं बॉर्डर रोड्स कौन से होते हैं। तो ऐसे रोड जो क्या है इंटरनेशनल बाउंड्रीज पे बने हुए होते हैं, यानी कि इंडिया के अंदर जो पाकिस्तान वाली साइड बना हुआ है, चाइना वाली साइड बना हुआ है, उसे हम क्या है इंटरनेशनल बाउंड्रीज पे जो रोड बने हुए होते हैं उन्हें बॉर्डर रोड्स कहते हैं। और ये रोड क्या है, हेल्प करते हैं किसमें, ट्रांसपोर्ट करने में गुड्स यानी कि सामान को बॉर्डर्स एरिया और मिलिट्री कैंपस तक। तो अब जान लेते हैं रेलवेज़ के बारे में, जो कि लैंड ट्रांसपोर्ट का दूसरा पार्ट है। तो रेलवेज़ के अंदर क्या होता है, जो भारी सामान और पैसेंजर्स होते हैं लंबे रास्ते तक ले जाना बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर आरामदायक और क्या है आसान होता है। और ऐसे एरियाज़ जिनमें बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ होती है या जो शहर वाले इलाके होते हैं या जिनमें क्या है मिनरल्स रिच एरियाज़ होते हैं जहाँ पे मिनरल बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, उनको क्या है रेलवे से कनेक्ट किया जाता है ताकि जो ट्रांसपोर्टेशन है यानी कि जो सामान के अलावा ले जाई है वो क्या है आसानी से की जा सके। और सभी कॉन्टिनेंट्स के पास क्या है डेंस नेटवर्क है किसका, रेलवे का। लेकिन यूरोप के अंदर हाईएस्ट डेंसिटी है रेलवेज़ की, यानी कि सबसे ज़्यादा घना जाल जो है रेलवेज़ का वो कहाँ पे है, वो यूरोप के अंदर है। और ये जो रेलवे नेटवर्क है अफ्रीका, एशिया और साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट के अंदर, ये क्या है कनेक्ट करते हैं जो मिनरल रिच और फर्टाइल एरियाज़ होते हैं, यानी कि जो रॉ मटेरियल वाले एरियाज़ होते हैं उनको कनेक्ट करते हैं developed primarily to utilise the natural resources, developed area से, ताकि वो रिसोर्सेज को क्या है यूटिलाइज कर पाए, उनका प्रोडक्शन कर पाए। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज होते क्या हैं। तो ऐसी रेलवे लाइन जो क्या है एक कॉन्टिनेंट को दूसरे कॉन्टिनेंट तक क्या है ज्वाइन करती है या उसके बीच से गुजरती है, उसे हम क्या है ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे बोलते हैं।
और ये जो ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज़ है वो बनाई गई थी इकोनॉमिक और पॉलिटिकल रीजंस के लिए। तो चलिए फिर जानते हैं उन ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज़ के बारे में। तो पहला हमारे पास आता है ट्रांस साइबेरियन रेलवे और ये क्या है, रशिया के अंदर है, जो कि लॉन्गेस्ट रेलवे है पूरे वर्ल्ड का। ये वन मार्क का क्वेश्चन याद रखना। और ये क्या है, रन करता है, यानी कि ये है सेंट पीटर्सबर्ग से लेके वेस्ट से ईस्ट के अंदर व्लादिवोस्टॉक तक। और इसके बीच के जो स्टेशन आते हैं वो है मॉस्को, इरकुत्स्क, चीता एक्सेट्रा। और ये क्या है, जो इम्पोर्टेंट सिटीज़ है एशिया की, उनको कनेक्ट करता है एग्रो सेंटर से फर सेंटर तक। नेक्स्ट है हमारे पास ट्रांस कैनेडियन रेलवे, जिससे कि इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है कि कनाडा के अंदर है। और ये जो है वो बना था 1986 के अंदर और ये जो रेलवे रूट है वो है 750 किलोमीटर लॉन्ग, जो कि कनाडा को लिंक करता है हैलीफैक्स ईस्ट के अंदर और वैंकूवर से वेस्ट के अंदर। और ये क्या है, पास करता है इंडस्ट्रियल रीजन से और इंडस्ट्रियल रीजन को ये क्या है, कनेक्ट करता है वीट बेल्ट ऑफ पेरारी से। ये जगह है एक कनाडा के अंदर और साथ ही ये कनेक्ट करती है फॉरेस्ट एरिया को। और ये क्या है, इकोनॉमिक आर्टरी मानी जाती है कनाडा की, यानी कि इसके बिना तो कुछ काम हो ही नहीं सकता कनाडा के अंदर। और जो वीट और मीट है वो क्या है, इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट माने जाते हैं इस रूट के। एक्सपोर्ट का क्या मतलब होता है, जो क्या है बाहर भेजे जाते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास the Union and Pacific Railway. और ये जो रेल लाइन है वो कनेक्ट करती है न्यूयॉर्क को सैन फ्रांसिस्को से। तो जो न्यूयॉर्क है वो अटलांटिक कोस्ट पर है और जो सैन फ्रांसिस्को है वो पैसिफिक कोस्ट पर है। और ये जो है वो यूएसए के अंदर है, ये जो पैसिफिक रेलवे है। और उसके अलावा इसके बीच के जो स्टेशंस आते हैं या जिससे ये रेलवे लाइन पास होती है वो है Cleveland, Chicago, Omaha, Evans, Ogden, Sacramento, तो ये सब हैं। और जो मोस्ट वैल्यूएबल एक्सपोर्ट है, यानी कि बाहर भेजा जाता है जो सामान इस रूट पे, वो है ओर्स, ग्रेन, पेपर, केमिकल और मशीनरीज। नेक्स्ट आता है हमारे पास the Australian transcontinental railway, जो कि हमें समझ आ रहा है कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर ही है। तो ये क्या है, साउदर्न पार्ट के अंदर वेस्ट से लेके ईस्ट तक है और जो पर्थ है यहाँ पर वो क्या है वेस्ट के अंदर और सिडनी है वो ईस्ट के अंदर है।
यानी कि पर्थ और जो वेस्ट के अंदर है सिडनी।
और ये क्या है, पर्थ से लेके सिडनी तक जाती है और इसका ईस्ट कोस्ट है वो पास करता है कारगुरलई ब्रोकन हिल से और पोर्ट ऑगस्टा। और एक और लाइन है जो कि नॉर्थ से लेके साउथ तक क्या है कनेक्ट करती है, वो है एडिलाइड और एलाइस। और ये बाद में क्या है ज्वाइन हो जाते हैं डार्विन बर्डम से। I know कि आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हो, तो ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ये मैप देख लो और इससे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास द ओरिएंट एक्सप्रेस. तो ये जो लाइन है या ये जो रेलवे है वो क्या है, पेरिस से लेके इस्तानबुल तक है और इसके बीच के जो स्टेशन आते हैं वो है स्ट्रास Strasbourg, Munich, Vienna, बुडापेस्ट एंड बेलग्रेड। तो ये इसके बीच के स्टेशन है और इसने क्या है, दस दिन की जर्नी को क्या है, सिर्फ चार दिन की जर्नी कर दिया है। पहले जिसमें दस दिन लगते थे, आज उसमें क्या है, सिर्फ चार दिन ही लगती हैं। और यहाँ पे जो एक्सपोर्ट किया जाता है जो सामान, वो है cheese, wine, bacon, oats, fruit और मशीनरी, ये सब क्या है यहाँ पे एक्सपोर्ट की जाती हैं। तो अब आता है हमारे पास वाटर ट्रांसपोर्ट। तो ये जो वाटर ट्रांसपोर्ट है ना, वो क्या है, सबसे सस्ता मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है, यानी कि सबसे सस्ता माध्यम है ट्रांसपोर्ट का, जिसमें कोई भी क्या है सड़कें बनाने की या फिर कोई रास्ता बनाने की क्या है ज़रूरत नहीं पड़ती। और सिर्फ इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट है ना, वो भी क्या है थोड़ी बहुत है। ऐसा थोड़ी हम नदी में रास्ता बनाने जाएंगे नाव का, नहीं, वो तो क्या है कहीं पे भी हम चला सकती हैं। और ये जो वाटर ट्रांसपोर्ट है ना, वो क्या है ओशन को भी जोड़ देता है, जैसे कि हम अटलांटिक ओशन से पैसिफिक ओशन के अंदर जा सकते हैं, ये कॉन्टिनेंट से कॉन्टिनेंट को भी जोड़ता है। और यहाँ पे क्या है जो नेविगेशन है, यानी कि जो शिप चलाती हैं हम पानी के अंदर, वो उनका साइज़ भी क्या है अब वेरियस साइज़ हो गया है, यानी कि अलग-अलग साइज़ की यहाँ पे शिपें अब क्या है बनने लग गई हैं। तो ये जो वाटर ट्रांसपोर्ट है वो दो हिस्सों में डिवाइडेड है। पहला आता है हमारे पास सी रूट, जो कि क्या है एक सागर से दूसरे सागर को जोड़ता है, या हम कह सकते हैं एक सागर के हिस्से को, यानी कि जहाँ पे जगह होती है, कोई कॉन्टिनेंट होता है, एक कॉन्टिनेंट को दूसरे कॉन्टिनेंट से जोड़ता है। और वहीं पर आता है इनलैंड वाटरवेज, जो क्या है एक कंट्री के अंदर ही चलता है, जिसके अंदर हम कह सकते हैं कि जैसे इंडिया है, इंडिया के अंदर जो रिवर्स हैं उनके अंदर जो हम नेविगेशन करते हैं वो हमारा क्या है इनलैंड वाटरवेज के अंदर आता है। तो अब हम देखते हैं सी रूट्स का। तो सी और जो ओशन रूट है वो प्रोवाइड कराता है स्मूथ हाईवे, यानी कि सभी हम डायरेक्शन के अंदर स्मूथली जा सकते हैं और इसकी कोई भी मेंटेनेंस का खर्चा नहीं आता। और जो मॉडर्न पैसेंजर शिप्स, यानी कि जिनमें पैसेंजर्स को लाया ले जाया जाता है और सामान को लाया ले जाया जाता है, उनके अंदर बहुत सारी नेविगेशन की क्या है सहायताएं भी उपलब्ध होती हैं। और अब हम देखने वाले हैं इम्पोर्टेंट सी रूट्स को। तो सबसे पहले आता है हमारे पास नॉर्थ अटलांटिक सी रूट। तो ये जो अटलांटिक ओशन आपको पिक्चर के अंदर दिख रहा है उसको ध्यान से देखो, और उसका जो नॉर्थ वाला पार्ट है वो है हमारा, यानी कि ऊपर वाला जो हिस्सा है वो है नॉर्थ अटलांटिक सी रूट। और ये क्या है लिंक करता है जो नॉर्दर्न ईस्टर्न यूएसए है, यानी कि जो यूरोप के साइड वाला यूएसए का पार्ट है, और उसको क्या है ज्वाइन करता है नॉर्दर्न वेस्टर्न यूरोप से, क्योंकि नॉर्दर्न ईस्टर्न यूएसए के अंदर सबसे ज़्यादा यूएसए की डेवलप्ड कंट्री है और नॉर्दर्न वेस्टर्न यूरोप के अंदर यूरोप की सबसे वेस्टर्न सबसे सॉरी डेवलप्ड कंट्रीज़ है। तो इन दोनों का ट्रेड है वो चलता रहता है। और ये क्या है सबसे बिजिएस्ट रूट है वर्ल्ड के अंदर, यानी कि इसके अंदर सबसे ज़्यादा शिप्स चलती हैं और इसे क्या है बिग ट्रंक रूट भी कहा जाता है, तो इसे ध्यान रखना। तो बताए हमारे पास Mediterranean Indian Ocean sea route, जैसा कि आप इस पिक्चर के अंदर देख सकते हो मेडिटेरियन सी और इंडियन ओशन को। और यहाँ पर क्या है ये जो ब्लू लाइन है वो रिप्रेजेंट कर रही है इस रूट को।
और ये जो रूट है वो क्या है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे यूरोप भी है, तो यूरोप की जो वेस्टर्न इंडस्ट्रियलाइज कंट्री है उसको West Africa, South Africa, South East Asia, Australia और न्यूजीलैंड से, इन सबसे ये क्या है कनेक्ट करता है ये रूट। और यहाँ पे क्या है नेचुरल रिसोर्सेज जैसे कि gold, diamond, copper, tin, groundnut, oil palm, coffee, fruits, ये सब क्या है ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं इस रूट के थ्रू। तो अब है हमारे पास Cape of Good Hope sea route और यहाँ पे ये जो ब्लू लाइन है मैप के ऊपर वो रिप्रेजेंट कर रही है इस रूट को। तो ये लिंक करता है western Europe, western Africa countries को किसके साथ, ब्राज़ील, अर्जेंटीना और गई साउथ अमेरिका के अंदर, इन सबसे क्या है ये कनेक्ट करता है। और यहाँ पे ट्रैफिक क्या है बहुत कम होता है इस रूट के ऊपर, क्योंकि ये जो कंट्रीज़ हैं वो क्या है सिमिलर रिसोर्सेज वाली हैं, यानी कि क्या है यहाँ पे इन दोनों ही कंट्रीज़ के बीच में या फिर जितनी भी कंट्रीज़ हैं यहाँ पर उनके बीच में रिसोर्सेज क्या है सेम ही है, तो फिर ये क्या है किस चीज़ की ट्रेड करें। नेक्स्ट है हमारे पास नॉर्थ पैसिफिक सी रूट, जैसे कि आप पिक्चर के अंदर देख सकते हो नॉर्थ पैसिफिक ओशन को। और ये जो रूट है वो क्या है कनेक्ट करता है वेस्ट कोस्ट जो है नॉर्थ अमेरिका को उसको एशिया के साथ। और जो वैनकूवर है, सीटल है, पोर्टलैंड है, सैन फ्रांसिस्को है, लॉस एंजलिस है अमेरिका के। तो ये क्या है Yokohama, Kobe, Shanghai, Hong Kong, Manila, Singapore, जो एशिया की साइड है इनको क्या है आपस में कनेक्ट करता है। यानी कि बेसिकली बात यह है कि नॉर्थ अमेरिका को ये क्या है जो वेस्ट कोस्ट है नॉर्थ अमेरिका की उसको क्या ये ज्वाइन करता है एशिया वाली साइड। नेक्स्ट है हमारे पास साउथ पैसिफिक सी रूट। तो नेक्स्ट है हमारे पास साउथ पैसिफिक सी रूट। ये पैसिफिक ओशन के अंदर साउथ वाली साइड है। ये जो रूट है वो क्या है रीच इसकी कहाँ कहाँ तक है, वो है हांगकांग, फिलीपींस, इंडोनेशिया। ये इन तीनों को क्या है लिंक करता है वेस्टर्न यूरोप और नॉर्थ अमेरिका को किसके साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ। यानी कि मेन बात यह है कि ये वेस्टर्न यूरोप और नॉर्थ अमेरिका को क्या है ऑस्ट्रेलिया के साथ कनेक्ट करता है। और जो न्यूजीलैंड और पैसिफिक आइलैंड है उसको ये कनेक्ट करता है पनामा कैनल के थ्रू। और ये जो पनामा कैनल है वो क्या है बारह हज़ार किलोमीटर दूर है सिडनी से। और जो होनोलुलु है वो क्या है इसका इम्पोर्टेंट पोर्ट है इस रूट का। नेक्स्ट आती है हमारे पास कोस्टल शिपिंग। कोस्टल शिपिंग क्या है बहुत ही कन्वीनियंट मोड है ट्रांसपोर्ट का। यहाँ पे क्या होता है कि कोस्ट लाइन के साथ साथ ही क्या है शिप चलती है, उसको क्या है कोई भी ओशन को यहाँ पे क्या है पार करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसको मैप से समझते हैं। मान लो कि यहाँ पे क्या है पोर्ट बंदर से हमें क्या है विशाखापट्टनम तक जाना है, तो ये क्या है इस कोस्ट लाइन से ये रेड वाली लाइन दिख रही है ना, उसके साथ साथ शिप चल के विशाखापट्टनम तक पहुँच जाएगी। लैंड रूट इसको नहीं करना पड़ेगा। और इसका फ़ायदा ये होगा कि इसमें जो सामान भेजा गया है उसकी कॉस्ट है ना पानी के अंदर कम होती है, बाय लैंड भेजेंगे ना उसको तो वो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ेगा। तो ये जो कोस्ट लाइन है वो यूएसए, चाइना और इंडिया के अंदर बहुत ही ज़्यादा फेमस है या बहुत ज़्यादा होती है।
नेक्स्ट है हमारे पास शिपिंग कैनाल्स। जैसा कि इसके नाम से क्लियर होता है, शिपिंग का मतलब होता है जल यात्रा और कैनाल्स यानी कि नहरों के थ्रू। तो क्या होता है कि जो जल यात्रा होती है नहरों के थ्रू, उनके बारे में अब हम क्या है पढ़ने वाले हैं। तो पूरे वर्ल्ड के अंदर क्या है, दो कैनाल है, एक ईस्ट साइड में है और एक क्या है वेस्ट साइड के अंदर है, जो कि क्या है सामान को लाती या ले जाती हैं। और ये जो दोनों कैनाल्स हैं ना, ये दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको अच्छे तरीके से याद कर लेना। तो पहली है हमारे पास स्वेज कैनाल, जो कि बनी थी नाइनटीन सॉरी 1869 के अंदर, और ये क्या है मैन मेड कैनाल है, यानी कि कोई नेचुरल नहीं है, इसको खुद इंसानों ने बनाया है, और जो कि क्या है मेडिटेरियन सी को क्या है जोड़ती है रेड सी से, और इसकी लंबाई है 160 किलोमीटर और ये गहरी है 11 से लेके 15 मीटर के बीच में। नेक्स्ट है हमारे पास पनामा कैनल, और ये भी क्या एक मैन मेड कैनल है, जो कि क्या है अटलांटिक ओशन को क्या है पैसिफिक ओशन के साथ जोड़ती है, और ये क्या है बहत्तर किलोमीटर लंबी है, और यहाँ पे क्या है बारह किलोमीटर का इस पे क्या है कट लगाया गया था इसको बनाने के लिए, और इसके क्या है छः लॉक्स हैं, यानी कि यहाँ से शिप को लाने या ले जाने के लिए क्या है पहले इन लॉक्स को खोलना पड़ेगा, और ये लॉक्स भी क्या है मैन मेड लॉक्स हैं, जिनसे क्या है परमिशन लेनी पड़ती है, फिर ही तब ये क्या है इस पनामा कैनल से आपको गुजरने देंगे, वरना नहीं देंगे, वो लॉक लगा देंगे। और ये क्या है डिस्टेंस को कम कर देती है न्यूयॉर्क से लेके सैन फ्रांसिस्को तक का तेरह हज़ार किलोमीटर तक का क्या है ये रूट कम कर देती है। यानी कि पहले तो क्या है हम सी से जाते थे तो तेरह हज़ार किलोमीटर हमें क्या है ज़्यादा चलना पड़ता था, और अब ये इतना ज़्यादा नहीं चलना पड़ता। और ये जो मैप है इसके ऊपर आप पनामा कैनल और स्वेज कैनल को देख सकते हैं। पनामा कैनल बनी थी 1914 के अंदर, ये याद रखना। और अगर क्वेश्चन आ जाए कि लार्जेस्ट मैन मेड कैनल कौन सी है तो वो है स्वेज कैनल। तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इनलैंड वाटरवेज। और ये जो इनलैंड वाटरवे होता है ना, तो इसके अंदर क्या है नदियाँ आती हैं, नहरें आती हैं, लेक आती है, या फिर जो कोस्टल एरियाज़ है इनलैंड वाटरवे का, जो कि क्या है ट्रांसपोर्ट करता है कार्गो, यानी कि जो जहाज़ों से आने वाला सामान है उसको और पैसेंजर्स को। तो ये क्या है हमारा इनलैंड वाटरवेज के अंदर आता है। बेसिकली एक कॉन्टिनेंट के अंदर जो कैनाल्स, रिवर्स, लेक्स वगैरह बनी हुई है वो क्या है हमारी इनलैंड वाटरवे के अंदर आती हैं। जैसे ये जैसे हम आगे करते जाएंगे वैसे वैसे आपको और अच्छे से समझ आता जाएगा। और जो डेवलपमेंट होती है ना इनलैंड वाटरवेज की, वो डिपेंड करती है नेविगेबिलिटी पे, यानी कि कहाँ तक क्या है नेविगेशन हो सकती है एक रिवर के अंदर, कहाँ तक जहाज़ जा सकती है, और वाटर फ्लो कैसा है उस रिवर या कैनल का, और साथ ही साथ क्या है उसके अंदर ट्रांसपोर्ट टेक्नोलॉजी कैसी है, यानी कि शिप्स अच्छी हैं या नहीं, या फिर हम कह सकते हैं कि जो नदी है वो सीधी है या नहीं, या ज़्यादा जिगजैग तो नहीं है, तो ऐसी रिवर्स के अंदर क्या है जो नेविगेशन है वो नहीं हो सकती। तो अब हम जानने वाले हैं इंपॉर्टेंट इनलैंड वाटरवेज, यानी कि जो कॉन्टिनेंट्स के अंदर ही वाटरवेज हैं उनके बारे में हम जानने वाले हैं। तो पहला है हमारे पास राहिन वाटरवेज, और इनको क्या है हल्के में मत लेना, ये भी क्या है इनलैंड वाटरवेज भी इंपॉर्टेंट है, इनसे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो ये जो क्या है इनलैंड वाटरवे है, तो सबसे पहला आता है हमारे पास राहिन वाटरवे। तो इसके अंदर क्या है कि जो स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम और नीदरलैंड है, इनके जो इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं उनको ये राहिन वाटरवे है वो क्या है कनेक्ट करता है नॉर्थ अटलांटिक सी रूट से। और ये जो राहिन रिवर है वो क्या है जर्मनी से लेके नीदरलैंड तक फ्लो करती है, यानी कि बहती है। और जहाँ तक ये बहती है ना वहाँ पे क्या है रिच कोल फील्ड है, यानी कि वहाँ पे क्या है भारी जो कोयले वाले इलाके हैं वो है। और जो डुसेलडॉर्फ है ना वो क्या है इसका इम्पोर्टेंट पोर्ट है राहिन वाटरवेज का। और ये जो राहिन वाटरवे है ना वो क्या है दुनिया का सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला इनलैंड वाटरवे है। तो ये वन मार्क का क्वेश्चन याद रखना। और यहाँ पे क्या है बीस हज़ार ओशन गोइंग शिप्स हैं यहाँ पर, यानी कि ओशन में जो शिप्स जाती हैं वो बीस हज़ार है। और यहाँ पे क्या है दो हज़ार इनलैंड वेजल्स हैं, यानी कि छोटे छोटे जहाज़ हैं दो हज़ार यहाँ पे, जो कि क्या इस वाटर के अंदर हर साल घूमती रहती हैं। और याद रखना कि ये जो राहिन वाटरवे है वो क्या है यूरोप का। तो नेक्स्ट है हमारे पास डेन्यूब वाटरवे। तो ये जो डेन्यूब रिवर है ना वो क्या है नेविगेबल है टोमा सेवरिन तक, जो कि क्या है ब्लैक फॉरेस्ट के अंदर आती है। और यानी कि यहाँ पे क्या है सिर्फ ब्लैक फॉरेस्ट तक ही जहाज़ें यहाँ पे चल सकती है। और यहाँ पे क्या है मेनली जो एक्सपोर्ट किया जाता है, यानी मेनली जो सामान भेजा जाता है वो है वीट, मेज, टिम्बर और मशीनरी। नेक्स्ट है हमारे पास वोल्गा वाटरवे, और ये वोल्गा वाटरवे है वो क्या है डेवलप्ड वाटरवे है किसका, रशिया का, यानी कि ये वोल्गा क्या है रशिया के अंदर है। और ये क्या है नेविगेबल है अप टू 11,200 किलोमीटर्स, यानी कि यहाँ तक इसमें जहाज़ें चल सकती है। और ये है ये गिरता है कैस्पियन सी के अंदर। वोल्गा वाटरवे कहाँ पे गिरता है, ये गिरता है कैस्पियन सी में। और ये क्या है कनेक्ट करता है मॉस्को रीजन और ब्लैक सी को, और किससे कनेक्ट करता है, ये कनेक्ट करता है वोल्गा मॉस्को कैनल और वोल्गा डॉन कैनल से। तो नेक्स्ट है हमारे पास the Great Lakes Saint Lawrence seaway. तो ये जो ग्रेट लेक्स है ना वो क्या है सेंट लॉरेंस रिवर के अंदर गिरती हैं और क्या है एक वाटरवे बनाती है नॉर्थ अमेरिका के अंदर। और यहाँ पे एस्चुरी का मतलब है कि रिवर का एक ऐसा बड़ा हिस्सा जो क्या है ओशन में जाके गिरता है। और इसके जो डुलुथ और बुफलो है वो क्या है इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं। तो अब आता है हमारे पास मिसिसिपी वाटरवेज, ये भी क्या है अमेरिका के अंदर ही है। और ये जो मिसिसिपी ओहियो वाटरवे है वो क्या है लिंक करता है जो इंटीरियर पार्ट है यूएसए का, यानी कि जो अंदर वाला पार्ट है यूएसए का, उसको लिंक करता है गल्फ ऑफ मैक्सिको से जो कि साउथ के अंदर है।
और जो बड़े बड़े स्टीमर्स होते हैं ना, वो क्या है मिनियापोलिस तक जा सकती हैं। तो अब आता है हमारे पास एयर ट्रांसपोर्ट। तो ये जो एयर ट्रांसपोर्ट है ना, वो क्या है, सबसे फास्टेस्ट मीन है ट्रांसपोर्ट का, यानी कि हम क्या है सबसे ज़्यादा जल्दी अगर किसी से पहुंच सकते हैं तो वो है एयर ट्रांसपोर्ट। लेकिन फास्टेस्ट होने के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी है, यानी कि इसमें पैसे बहुत ज़्यादा खर्च होते हैं। और ये जो एयर ट्रांसपोर्ट है ना, इसने क्या है कनेक्टिविटी रेवोल्यूशन लाया है, यानी कि हम अब ऐसे एरियाज़ के अंदर भी जा सकते हैं एयर ट्रांसपोर्ट के थ्रू जिनसे हम पहले पहुंच नहीं सकते थे। पहले हम क्या है माउंटेन्स पे नहीं पहुंच सकते थे, डेजर्ट्स में नहीं जा सकते थे, या फिर ठंड वाले इलाके हैं जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है वहाँ पर नहीं जा सकते थे, क्योंकि वहाँ पे क्या है कोई ट्रांसपोर्ट अवेलेबल ही नहीं था। लेकिन एयर ट्रांसपोर्ट ने क्या है हमें उन इलाकों से भी कनेक्ट करवा दिया है। तो इसके बनाने में क्या है और इसको मेंटेन रखने में बहुत ज़्यादा खर्चा लगता है, इसीलिए जो ये एयर ट्रांसपोर्ट है वो क्या है सिर्फ हाईली इंडस्ट्रियलाइज यानी कि हाईली डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर ज़्यादा पाया जाता है। और ये जो सुपरसोनिक एयरक्राफ्ट्स होते हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा जो तेज़ चलने वाले एयरक्राफ्ट होते हैं, वो तो क्या है डिस्टेंस को यानी कि दूरी को बहुत ही छोटे समय में कवर कर लेते हैं। तो अब हम जानते हैं इंटर कॉन्टिनेंटल एयर रूट्स के, यानी कि एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट के एयर रूट्स। तो यूएसए जो है वो क्या है sixty percent of airways of the world है उसके पास, यानी कि जितने भी एयरवेज हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर उसमें से क्या है सिक्सटी परसेंट तो यूएसए के पास ही है। और जहाँ से ये एयरवेज कंट्रोल होता है या इसके नोडल पॉइंट्स होते हैं वो क्या है इंपॉर्टेंट सिटीज़ के अंदर होती है, लेकिन जो एयर रूट्स है वो क्या है पूरे कॉन्टिनेंट्स तक ही जाता है। तो जो अफ्रीका एशियाटिक पार्ट है रशिया का, यानी कि रशिया वाला वो पार्ट जो कि क्या है एशिया के अंदर आता है, जो साउथ अमेरिका है वहाँ पे क्या है एयर सर्विसेज थोड़ी कम है, क्योंकि वहाँ पे क्या है लोग इतने ज़्यादा नहीं रहते और जो लैंड मास है, जो एरिया है वो भी क्या है लिमिटेड है, और साथ ही साथ वहाँ पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है, जो पैसा है वो बहुत ही कम है। तो नेक्स्ट आता है हमारे पास पाइपलाइंस। तो ये जो पाइपलाइंस है वो क्या है यूज़ की जाती है ट्रांसपोर्ट करने के लिए लिक्विड और गैसेस को। अब मान लो आपके घरों में भी क्या है पाइपलाइन लगी होती है, जैसे कि पानी की पाइपलाइन है, तो ये क्या है ट्रांसपोर्ट करती है water, petroleum, natural gas, liquefied coal, यानी कि ऐसा कोयला जो लिक्विड फॉर्म में हो। और यहाँ पे क्या है अनइंटरप्टेड फ्लो होता है, यानी कि यहाँ पे क्या है किसी भी चीज़ की क्या है हमें इंटरप्शन नहीं होती, कोई भी सीधा ही सीधा जो हमने क्या है सामान भेजना है वो सीधा का सीधा क्या है डेस्टिनेशन पे ही पहुँचता है। और एक सबसे इंटरेस्टिंग बात देखो कि न्यूजीलैंड के अंदर इन पाइपलाइंस के थ्रू क्या है दूध भेजा जाता है। और जो यूएसए है उसके पास क्या है सबसे ज़्यादा घनत्व है, यानी कि डेंस नेटवर्क है पाइपलाइंस का। और ये वन मार्क का क्वेश्चन याद रखना कि जो बिग इंच है वो क्या है फेमस पाइपलाइन है यूएसए की, जो क्या है ट्रांसपोर्ट करती है पेट्रोलियम को। और कहाँ से ट्रांसपोर्ट करती है, ट्रांसपोर्ट करती है जो तेल के कुएं हैं गल्फ ऑफ मैक्सिको को, वहाँ से वो क्या है ट्रांसपोर्ट करती है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स तक।
और ये जो यूरोप, रशिया, वेस्ट एशिया और जो इंडिया है, यहाँ के जो ऑयल वेल्स हैं यानी कि जो तेल के कुएँ हैं, उनको क्या है रिफाइनरीज तक पाइपलाइन के थ्रू कनेक्ट किया जाता है। रिफाइनरीज यानी कि जहाँ पे जो कच्चा तेल है उसको क्या है मिक्स किया जाता है या उसको रिफाइन किया जाता है, उसका शुद्धिकरण होता है। तो नेक्स्ट आता है हमारे पास कम्युनिकेशंस। और कम्युनिकेशन का मतलब आप लोगों को पता ही होगा कि जिसके अंदर क्या है हमारे आइडियाज़ क्या है इंटरचेंज होते हैं। अब पहले क्या होता था कि जो लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन थी, यानी कि पहले जिस बंदे से हमें कम्युनिकेशन करती है वो हमारे पास नहीं होता था, तो तब क्या है टेलीग्राफ और टेलीफोन क्या है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे कम्युनिकेशन के लिए। और जब आई मिड नाइनटीन सेंचुरी, यानी कि लगभग ये टाइम होगा 1850 का, तब क्या है जो अमेरिकन टेलीग्राफ और टेलीफोन कंपनी है यानी कि ए टी एन टी है, उन्होंने क्या अपनी मोनोपोली इंजॉय की थी, यानी कि वहाँ पे सिर्फ उन्हीं का राज था और दूसरी कोई कंपनी ये टेलीग्राफ और टेलीफोन बनाती ही नहीं थी। और ये जो डेवलपिंग कंट्रीज़ थी ना, उसके अंदर क्या हुआ, जो सेल फोन्स थे उन्होंने क्या है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस पाई रूरल कनेक्टिविटी के लिए, यानी कि गांव की कनेक्टिविटी के लिए। आपको लगता होगा कि जो हमारे टावर्स होते हैं वो क्या है डायरेक्टली सैटेलाइट से कनेक्ट होते हैं, तो ऐसा नहीं होता। वो जो टावर है उसमें क्या है नीचे बिछी हुई तारें होती हैं उनसे कनेक्ट होता है, फिर वो हमारे मोबाइल्स को क्या है सिग्नल भेजती हैं। और आजकल की जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की डेवलपमेंट है उस कारण क्या है जो अब वायर्स बनना शुरू हो गई है वो क्या है फाइबर केबल्स हैं, यानी कि वो क्या है ओ एफ सी है, यानी कि ऑप्टिकल फाइबर केबल्स हैं जो कि क्या है टावर के साथ लगाई जाती हैं। और ये जो वायर्स हैं इनकी वजह से क्या है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर भी जो डाटा है वो क्या है वर्चुअली क्या है बिना किसी दिक्कत के दूसरे के पास पहुंच जाता है। और अब क्या है जो टेली कम्युनिकेशन है वो क्या है कंप्यूटर्स के साथ आ गई है और जिसने क्या अपना एक नेटवर्क बना लिया है और जिसे हम क्या है इंटरनेट बोलते हैं। तो अब हम जानते हैं सैटेलाइट कम्युनिकेशन इंडिया के अंदर, और सैटेलाइट को हम हिंदी में क्या है उपग्रह भी बोलते हैं। तो जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट है यानी कि जो मैन मेड सैटेलाइट है वो क्या है अर्थ की ऑर्बिट में घूमती रहती है ताकि जो कम्युनिकेशन है उसको क्या है और ज़्यादा इन्हेंस कर पाए और इम्प्रूव कर पाए कनेक्टिविटी को। और इस सैटेलाइट की वजह से क्या होता है कि जो अब कम्युनिकेशन है उसमें क्या है टाइम भी कम हो गया है, बहुत ही जल्दी क्या है हम कम्युनिकेट कम्युनिकेट कर पाते हैं मोबाइल्स के थ्रू। और साथ ही जो पर यूनिट कॉस्ट है ना कम्युनिकेशन की वो भी कम हो चुकी है। पहले जो रिचार्ज थे वो बहुत ही ज़्यादा महंगे थे, आपने देखा होगा या किसी से सुना भी होगा, लेकिन अब उनकी जो कॉस्ट है वो पहले के मुकाबले कम है। और पहले की यहाँ पे मैं दो चार साल पहले की बात नहीं कर रही, मैं नाइनटीन नाइन्टीज़ की बात कर रही हूँ कि तब कॉस्ट बहुत ज़्यादा थी, उसके मुकाबले आज बहुत ही कम है। तो इंडिया ने भी क्या अपनी सैटेलाइट्स डेवलप की हुई है और इंडिया की जो पहली सैटेलाइट थी वो थी आर्यभट्ट, जो कि लॉन्च हुई थी 19 अप्रैल 1975 को। यहाँ पे 79 दे रखा है, वो गलत है, 1975 कर लेना। और जो भास्कर वन है वो लॉन्च हुई थी 1979 के अंदर। और उसके बाद में जो तीसरी सैटेलाइट है रोहिणी, वो लॉन्च हुई थी 1980 में।
तो ये तीनों वन मार्क का क्वेश्चन याद कर लेना। और जो भास्कर, चैलेंजर और इनसेट आईबी सैटेलाइट्स हैं वो क्या है, यूज़ की जाती है लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन, यानी कि लंबी दूरी तक कम्युनिकेशन के लिए, और वेदर फोरकास्टिंग, यानी कि जो मौसम हमें टीवी वगैरह पे पता चलता है कि आज का मौसम ये रहने वाला है, कल आंधी तूफान आएगी, तो वो सारा हमें क्या है सैटेलाइट से ही पता चलता है। नेक्स्ट है हमारे पास साइबर स्पेस इंटरनेट। तो जो साइबर स्पेस होता है ना वो क्या है, कोई एक्चुअल स्पेस नहीं होता। ये इस स्पेस के अंदर क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मैसेजेस होते हैं जो कि एक कंप्यूटर से क्या है दूसरे कंप्यूटर में भेजे जाते हैं। अगर मैं बुक वाली लैंग्वेज की बात करूं तो ये क्या एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर क्या है हमें इंस्टेंट कनेक्टिविटी देखने को मिलती है जब हम क्या है एक्सेस करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटराइज स्पेस को। और ये क्या है वर्ल्ड वाइड वेब से घिरा हुआ होता है। और ज़्यादातर जो इंटरनेट के यूज़र्स हैं वो हमें इन देशों के देखने को मिलते हैं जो कि है USA, UK, Germany, Japan, China और इंडिया। और जो सोशल और इकोनॉमिक स्पेस है वो क्या है, बड़ा है, किसके through, emails, e commerce, e learning और ई गवर्नेंस के थ्रू। सो यहीं पर आपका चैप्टर होता है ख़त्म। एक्सप्लेनेशन कैसी लगी जल्दी से कमेंट करके बता दो, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह की वीडियो या मैं पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगी आपको, तो वो भी क्या है चेक कर लेना। और मोर स्पेशली तो ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।